जावा स्क्रिप्ट आप में से कई लोग enjoy कर रहे हैं मुझे भी काफी मजा आ रहा है यहाँ पर आप लोग के साथ websites बनाने में अब यहाँ पर हम लोग करने के अवाले है जावा स्क्रिप्ट के strings method को देखेंगे कि जो string methods है हमारे हमने अब तक access नहीं करें तो kindly click करके bookmark करें और यहाँ click करके save करें उसी के सासथ में यहाँ पर tute49.html नाम से एक file बनाऊंगा तो यहाँ पर मैं and string methods यनि की strings और उनके methods अब यहाँ body के अंदर मैं div.container लगा दूँगा और उसी के साथ साथ यहाँ पर एक paragraph लिखके lorem 34 लिख दूँगा और यहाँ पर एक paragraph लगाकर lorem 4 लिख दूँगा एक heading type की हो जाएगी वो in fact मुझे h1 लिखना था but that should be fine यार अगर मैं नहीं भी लिखो तो मेरा काम तो यहाँ पर हो जाएगा go live पर click करके live जाओंगा और यहाँ पर देखो live server चालू हो चुका है लेकिन यहाँ पर जो मैं काम करना चाहता हूँ भी वो यह है कि style नहीं यहाँ पर एक script tag डालना जाता हूँ तो मैं अगर यहाँ पर एक script tag डालू और यहाँ पर अपनी javascript लिखना चालू कर दूँ तो यहाँ पर मेरी javascript जो है वो execute करेगा मेरा browser ठीक है तो मैंने आप लोगों को बताया था कि आप लोग यहाँ पर var string is equal to और यहाँ पर this use करके एक string बना सकते हो और आपने जिस तरह से यहाँ पर var string is equal to this लिखा आप console.log string जब करोगे तो यहाँ पर देखो आपके javascript console में आप लोगों को यह string जो है log होती हुई मिलेगी अब यहाँ पर हम लोगों ने double quotes इस्तेमाल करे इस string को बनाने के लिए मैं आप लोगों को बतान लगा है single quote भी आप इस्तेमाल कर सकते हो अब single quote कभ use करने double quote कभ use करने एक बहुत ही ideal से scenario मैं कहूंगा कि अगर आप लोग double quote इस्तेमाल करना चाते हैm string के बीचो बीच tab लोगों को use करना पड़ेगा single quote और अगर आप single quote अब अगर इसके इंदर डाल दू अभी तो यह प्रॉब्लम में आ गया यह देखो यह आपर अनेक्सपेक्टर इडेंटिफायर का अरर भी आ गया तो जब भी आपको अपनी स्ट्रिंग में डबल कोट यूज करना है तब आप लोग क्या कर सकते हो कि यहाँ तोलग कोट से सराअका तो calend kay tah सिंगल कोट यूज अरबल कोट से सराओव गशन अ अ अ जिस तर अम आपर यह स्ट्रिंग मना यह यह श् пожट आप सकता हूं मैं इसे Genome एक बमगद हो यहाँ पर हट है कि अनलग में name करूँ और name में message जोड़ू तो हम लोग यहापर देखा था जो plus operator होता है वो मारा दो numbers को जोड़ता है लेकिन string के case में यह हमारी strings को concatenate कर देता है यानि कि आपस में जोड़ देता है तो यहापर हम लोग देखते हैं इसको अपने console में किस तरह दिखाई दे रही है जैसे कि आप लोगों ने देखा यह बिलकुल इस तरह दिखाई दे रही है जिस तरह हम चाहते थे हमने इनको add कर दिये और हमारी यह strings है वो एक साथ merge हो के दिख रही है अब यहाँ पर आप लोगों को एक चीज दिखाना चाहता हूँ और मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ template literal के बारे में और इसका number इसका मतलब यह है कि मैं var temp is equal to अगर कुछ इस तरह से backticks लगाकर एक string बनाओ दियान से मेरी बात सुनना ठीक है यहाँ पर अगर मारलो मैं एक और string भी बना लेता हूँ just to make it better channel is equal to code with ठीक है मैंने template बनाई मैं आपर लिखूँगा अभी dollar और यहां लिख दूँगा name अब आप लोग क्या लिख रहे हो और यह कहां से आई जो मैंने लगाए है अभी backticks यह आपके escape के नीचे होते हैं keyboard में tab के उपर और one number के left side में देखना ध्यान से keyboard में उपर होते हैं top left में यह वाला जो आपका button है इसको आपको मिल जाएंगे इनको backticks बोलते हैं इसी के बीच ओ बीच आप एक string लिख सकते हैं और आप single quote और double quote दोनों use कर सकते हैं एक तो इस backtick के अंदर तो बहुत साई लोगा सवाल होगा single or double दोनों use करने एक साथ तो क्या use करने तो यहाँ पर dollar name हमने लिखा उसके बाद लिखा is a nice person फिर उसके बाद लिखेंगे and he has a channel called dollar channel ठीक है मैंने कुछ इस तरह कर दिया अब अगर मैं यह console.log यह ना लिखकर console.log टैंप लिखूँ temp तो आप लोग देखो यहाँ पर Harry is a nice person and he has a channel called quote with Harry यह आ गया यानि कि जब भी मैं dollar लगा कर कुछ इस तरह से लिखता हूँ तब क्या होता है कि मेरी जो string है वो fill in the blanks type से हो जाती है ठीक है तो यह आप लोग use कर सकते हैं अपनी strings को complete करने के लिए और कोई बड़ी बड़ी use कर लो उसी के साथ साथ यहाँ पर double code भी use कर लो कोई problem आप लोग को नहीं आने वाली है तो यहाँ पर single code भी आगया double code भी आगया कोई दिक्कत मुझे नहीं आई ठीक है तो यह था मेरी string का template लेटरल अब अगर मैं चाहता हूँ कि मैं आपर string की length को निकालो तो मैं आपर ल dot length करता हूँ और मैं console.log करूँगा और बिल्कुल उसी template literal का इस्वाल करूँगा length of name is और यहाँ पर मैं dollar लिखकर अपना template literal लगा दूँगा length और यहाँ पर अपना back tick बंद कर दूँगा ठीक है यहाँ पर लिखकर आएगा length of name is 5 क्यों क्यों क्योंकि जो मेरी यह जो name.length है जनी कि जो name है मेरा variable उसमें 1,2,3,4,5 characters है तो इस तरह से आप लोग क्या कर सकते हो use कर सकते हो इस चीज को अपने 5 characters अगर आप लोग चाहते हो कि आपके आएं जितने characters हैं जैसे कि name में 5 से मेरे तो मेरे 5 आ गया है तो basically आप एक string की length निकालने हो name.length करके ठीक है बहुत ही simple कोई भी बड़ी चीज इसमें नहीं है अब यहाँ पर मैं आप लोग को बताना चाहता हूं कि कुछ हमारे पास escape sequence characters भी होते हैं और वो कुछ इस तरह से काम करते हैं जैसे कि मैं आप लोग को इसको comment out करके दिखाता हूं इसको comment out कर देता हूं और नीचे मैं भी यहाँ पर लिखूंगा console.log मैं लिखूंगा hello और word और उसके बाद मैं लिखूंगा यहाँ पर backslash n लिखूंगा और उसके बाद Harry लिखूंगा ठीक है तो यहाँ पर आप लोग देखो इसको मैं console.log करूंगा तो hello word आया backslash n से यह नीचे आ गया तो जो backslash n है वो मेरा escape sequence character है और escape sequence characters क्या करते हैं कुछ special तरह के characters होते हैं तो जो backslash n है यह एक character है और यह represent कर रहे है new line को यह new line character है इसी तरह हमारे पर बहुत सारे escape sequence characters होते हैं जो कि आप try कर सकते हो जैसे कि मैं आप लोग को example देता हूं backslash t एक होता है और हमारा एक backslash b भी होता है इसको backspace बोलते है तो य यह सारी के size जो हैं हमारे operators यह valid है ठीक है तो आप लोग यहाँ पर इनको बिल्कुल explore करें और most often आप use करेंगे एक तो backslash n नहीं तो backslash backslash भी आप use कर सकते हैं उससे क्या होगा कि अगर आप लोग सिर्फ एक backslash लिखना चाहते हैं तो backslash backslash दो बार लिखना अपने backslash को escape कर दूगा अब यह चीज कई लोगों को जो है बहुत जादा डरावनी सी लगेगी बट मैं बता रहा हूं उसका use जादा है नहीं backslash n पता होना चाहिए आपको और वैसे भी बहुत simple है समझ में आ गया हो I hope जितना as long as आपको समझ में आ गया कि backslash n new line पर ल बना सकते हो आपको जिस तरह से भी string बना सकते हो जैसे कि where y is equal to new string और this आप करो गया तो आपका जो console.log y है यह आपका this दिखाएगा लेकिन आप क्यूंकि हमारे पास already method है ठीक अब यहां पर देखो यह string मैंने string constructor बना दिया है और यह string बनाने का एक और तरीका है बढ़ आप normal तरीके से ही मना लेक अंस्ट्रक्टर से ना बनाए तो I hope कि समझ में आ गया होगा आप लोग को और आप लोग string के जो basic से उसको समझ गया होगे अब हम लोग जल्दी से string के कुछ methods को देखेंगे अगले वीडियो में और उसमें हम लोग यह देखेंगे कि strings के वो कौन-कौन से methods हैं जो कि हम use कर सकते हैं अपने अपने program को अपने javascript code को जो कि हम website पर show करना चाहते हैं उसको efficient बनाने की बहुत ही हलका सा test देना चाहूँगा कि strings क्यों use कर रहे हैं इस बात का ठीक है जैसे मौनलो मैं आपर लिखता हूँ document.getElementById ठीक है और id रख देता हूँ यहाँ पर span ठीक है और content तो मैं कुछ इस तरह से .innerHTML is equal to लिख सकता हूँ कुछ string दे सकता हूँ मालो मैंने आपर b दे दी यहाँ पर काम करता हूँ h3 दे देता हूँ this is an h3 heading कुछ इस तरह से मैं दे देता हूँ और content नाम की id का मुझे भी बनाना पड़ेगा तो मैं आपर एक काम करता हूँ id is equal to content देता हूँ तो जो मेरा div है अभी इसके अंदर कुछ नहीं है लेकिन जैसी javascript execute होगी इसके इसके अंदर this is an h3 heading आ जाएगा तो यहाँ पर मैंने dynamically javascript से एक element insert कर दिया तो यह element थी यह पहले string ही थी तो हम लोग का strings में command होना बहुत जादा जरूरी है क्योंकि strings को ही हम manipulate करके show कराएंगे अपनी DOM के अंदर आप लोग समझ गए होंगे और अब लोग string के कुछ important methods को देखेंगे और फिर जल्दी से आप लोग अपने discussion को finish करते हुए एक बहुत ही website बनाएंगे कि मैं इस course को बहुत जादा practical रखना चाता हूं बिल्कुल भी जादा theoretical नहीं रखना चाता हूं I hope कि आप लोग को पसंद आ रहा है और आप लोग को इस वीडियो को लाइक जरू करेंगे अभी के लिए इस वीडियो में इतने हैं इस description में मैं सब कुछ आप लोग को दे दे रहा हूं सारा code जो भी चीज है सब आप लोग को मिल जाएगी description में इस playlist को bookmark करके यहां क्लिक क करके और यहां के लिए करके इसको सेव कर ले आ अपने पास thank you so much guys for watching this video and I will see you next time